अस्सलाम वालेकुम hello everyone, welcome to our channel, this is khans khazana with fun. So guys, हाजिर हम फिर से एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सूजी का special halwa, जो कि बहुत जल्दी तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी बनकर आता है। तो गाइस, मेरी वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा और स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करिएगा। मैंने अपनी वीडियो में सारा measurement दिया है बहुत अच्छे से। अगर आप ऐसे हलवा बनाएंगे इंशाल्लाह आपका हलवा बहुत टेस्टी बन के आएगा। और आज शब-e-barat है, इसलिए मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मोस्टली सभी के यहाँ ये हलवा बनता है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करेंगे और आपके साथ अपनी रेसिपी शेयर करेंगे। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए सूजी, जो कि मेन इंग्रेडिएंट है। तो सूजी हम लेंगे वन कप। ये देख सकते हैं मैं सारा measurement इसी बाउल से करूँगी, आप कोई भी बाउल लें, उसके बाद उसी measurement से सारी चीज़ें लें। यह है चीनी। चीनी हम इसकी डेढ़ गुना लेंगे, मतलब जितनी सूजी होगी उससे डेढ़ गुना ज़्यादा हमें चीनी लेनी है। ये नारियल है और कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले लेंगे हम एक पतीला या भगोना, उसमें हम जो चीनी लेंगे, डेढ़ गुनी चीनी सूजी के नाप से, वो हम एक भगोने में डाल देंगे। और जितनी हम सूजी लेंगे उसके चार गुना हम पानी डालेंगे। देखिए मैंने एक इसी बाउल से सूजी नापी थी, अब इसी बाउल से मैं चार कप पानी डालूंगी, इतना ही पानी डालूंगी, मतलब कि जितनी सूजी उसका चार गुना पानी ऐड करेंगे और हम इसकी चाशनी बना लेंगे या कीमाम बना सकते हैं, जो भी आप बोलना चाहें इसको बोल सकते हैं। तो हम इसमें दो इलायची डालेंगे और इसको गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसको चीनी को मेल्ट होने देंगे। दूसरी साइड एक फ्राई पैन को गर्म कर लेंगे, उसमें डाल देंगे सूजी। उसको हल्के हल्के हमें रोस्ट करना है, एक मिनट तक रोस्ट करेंगे। उसके बाद जितनी सूजी थी उतना ही हम तेल लेंगे। मैंने थोड़ा सा तेल कम लिया है क्योंकि मैं लास्ट में थोड़ा सा देसी घी ऐड करूँगी, बट अगर आप ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो जितनी सूजी है उतना ही हमें ऑयल लेना है। तो हल्के हल्के हम सूजी को रोस्ट कर रहे हैं ताकि सूजी का थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए और थोड़ा सा कलर इसका चेंज हो जाए। तब देख सकते हैं आप ये भुन जाएगी अच्छे से। सूजी को ज़्यादा डार्क नहीं करना है, नहीं तो हलवे का कलर बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा, एकदम काला हलवा बनेगा और वो ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता भी नहीं है। तो आप नॉर्मल रखिएगा कलर इसको कि सूजी हमारी भुन जाए, हल्का सा लाइट गोल्डन करना है बस। दूसरी साइड देखिए अच्छे से खौल चुका है पानी भी। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ कटोरी, जितनी हमने सूजी ली थी उसकी हाफ कटोरी दूध डाल देंगे इसमें और इसको अच्छे से खौल लेके इतनी हमारी सूजी भुन रही है, ये रेडी हो जाएगा। देखिए सूजी भी लगभग भुनने पे आई है। सूजी का कलर हल्का हल्का देखिए चेंज हो गया है, वाइट से ये थोड़ा सा लाइट गोल्डन हो गया है।
अब इधर हमारा किमाम था, वो भी ठंडा हो चुका है, फ्लेम ऑफ़ कर दी थी मैंने। तो हल्का हल्का ठंडा करने के बाद हम इसको सूजी में डालेंगे, पर थोड़ा ध्यान से डालिएगा, बहुत केयरफुली, क्योंकि इसकी जो भाप आती है उससे थोड़ा जलने का रिस्क रहता है, तो थोड़ा दूर से डालिएगा इसको और हल्का ठंडा करके चलाते जाइए और हल्के हल्के डालेंगे। देखिए कितने ज़्यादा इसमें छींटे उड़ेंगी। बहुत केयरफुली इसमें डालना है हमें सूजी में, और इनको अच्छे से डालने के बाद मिक्स कर देंगे। अब हम इसे कंटिन्यू चलाना है, ये खुद ही गाढ़ा हो जाएगा। इसमें से छींटे उड़ रही हो तो आप लिड कवर कर दें। अच्छे इसका पानी खुश्क हो जाएगा, उसके बाद ये खुद ही गाढ़ा हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसको हल्के हल्के जो पानी है, जो सूजी है फूल रही है वो, और पानी खुद ही कम हो रहा है। टू से थ्री मिनट्स में हलवा रेडी हो जाएगा। अब इसी स्टेप पे आप इसमें डाल दीजिए टू टेबल स्पून भर के देसी घी, जो हमने उधर ऑयल कम किया था वो हम इधर डाल रहे हैं। measurement बिल्कुल परफेक्ट है, तो आप वैसे ही यूज़ किए करिएगा जब भी अभी आपको बनाना हो। इसको मिला देंगे हम और दो मिनट के अंदर हमारा हलवा फाइनली रेडी हो जाएगा। हम फाइनल स्टेप पे इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स, जो भी आपके पास अवेलेबल हो ड्राई फ्रूट्स आप वो ऐड कर सकते हैं इसमें। देख सकते हैं कितने अच्छे से ऑयल ऊपर दिख रहा है ये। अब अच्छे से इसको मिक्स कर देना है और इसको सारा पानी खुश्क हो चुका है अच्छे से। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स, नारियल। नारियल आप कैसे भी शेप में कट करके डाल सकते हैं। साथ ही साथ हम इसमें कैशियो और आलमंड भी डाल देंगे। कितना अच्छा कलर आया है और एक सूजी भी एकदम परफेक्ट भुनी है, न ज़्यादा डार्क कलर हुआ है और ना लाइट है, ना कच्ची दिख रही है वो, और खाने में भी ये बहुत टेस्टी बने है। आप एक बार ट्राई करिएगा, मुझे तो ये बहुत पसंद आया। मैंने पहली बार ट्राई किया था हलवा बनाने का, तो मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा। अगर आप लोग भी फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा और ऐसे ही बनाइएगा, इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगा सबको हलवा ये। देख सकते हैं आप कितना डिलीशियस बन के आया ये। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसके लाइक करिए, शेयर करिए एंड मेरी अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा। इंशाल्लाह मैं ऐसे ही आपके साथ अपनी वीडियो शेयर करती रहूँगी। मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था, आप लोग भी शेयर करिएगा कि आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस कैसा है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।